दोस्तों, आज का वीडियो भी हमारा Star Delta Starter पर होने वाला है। पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि Contactor को कैसे रिप्लेस किया जाता है, वो भी हमने प्रैक्टिकली करके बताया था। लेकिन उस टाइम पर हमसे एक मिस्टेक हुई थी जिसके कारण ये Contactor है वो दोबारा ख़राब हो गया है। तो आज के वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि आपको इस प्रकार का काम करते समय कोई सी मिस्टेक नहीं करनी है, बिल्कुल भी कोई मिस्टेक ना हो, इसीलिए हम आपको ये वीडियो लेके आए हैं। तो हमने क्या मिस्टेक की थी वो भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, और ये Contactor ख़राब होने के बाद हम इसमें क्या कर सकते हैं, कैसे इसको मेंटेनेंस कर सकते हैं, वो भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आए तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अगर आप इसी प्रकार की वीडियो आगे भी देखते रहना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये जो स्टार्टर है वो हमने फिर से निकाल लिया है बाहर, जो हमने पिछले वीडियो में बताया था कि इसको कैसे निकाला जाता है। और निकालने के बाद ये Contactor है आपको फिर से बाहर निकाल लेना है। तो Contactor बाहर निकालने के बाद हम आपको बताएंगे क्या फॉल्ट आया है इसमें। तो देखिए, इसकी जो अंदर coil लगी हुई है, जो हमारी स्टार्टर में coil होती है, वो coil इसकी जल गई है। तो ये किस कारण से जली है वो भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो ये हमारी मिस्टेक हुई थी जिसके कारण ये coil जली हुई है। तो इसमें मिस्टेक क्या हुई थी वो हम आपको बताएंगे। सबसे पहले हम ये coil है इसको बाहर निकाल के आपको बताएंगे। तो आपको ये जो साइड में दो स्क्रू लगे हुए हैं, इन स्क्रू को खोल लेना है, और जब स्क्रू आप खोल लेंगे तो ये ऊपर का जो पार्ट है वो पूरी तरह से बाहर निकल आएगा और आप जो coil है उसको निकाल सकते हैं। तो देखिए, इस प्रकार से आप इसको उठाएंगे तो ये जो ऊपर का पोर्शन है वो निकल जाएगा, और ये हमारी यहाँ पर coil लगी हुई है। तो देखिए, ये जो coil है वो पूरी तरह से हमारी यहाँ पर जल गई है। तो ये किस कारण से जली है, तो देखिए दोस्तों, हमने क्या किया, जो हमारा Contactor था वो तो 440 वोल्ट उस पर नोट था, लेकिन क्या है, जो ये जो coil है वो इसकी 220 वोल्ट की थी। तो हमने इसको 440 वोल्ट पर चलाया तो कुछ टाइम तक तो ये वर्क की, कम से कम 10 मिनट तक मोटर इससे रन हुई, लेकिन उसके बाद ये जो coil है वो हमारी जल गई, आग लग गई। इसमें जो Contactor था उसमें आग लग गई थी, और जो हमारा बड़ा नुकसान होने से बच गया था। अगर हमारे जो स्टार्टर है उसमें भी आग लग जाती तो हमारे सारे Contactor भी जल जाते। लेकिन ये जो coil है वो हमारी ब्रेक होने से हमारा स्टार्टर है वो ऑफ हो गया था, इसके कारण हमारा आगे का फॉल्ट बच गया होने से। तो अब हम इसमें क्या कर सकते हैं, इसको कैसे सही कर सकते हैं। तो देखिए, ये जो हमारा पुराना Contactor था, जो हमारा पिछला जो हमने रिप्लेस किया था, तो हम क्या करेंगे, उसकी coil को इसमें रिप्लेस कर देंगे।
तो ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार की आपको भी मिस्टेक नहीं करनी है। आप जब भी इस प्रकार का काम करें तो आप पहले चेक कर लें कि उसमें coil कौन सी है, क्योंकि जो हम मिस्टेक हमसे ऐसी हुई है कि जो हमारा Contactor था उसके ऊपर फोर फोर्टी वोल्ट लिखा हुआ था, तो हमने सोचा कि ये यहाँ पर फोर फोर्टी वोल्ट की ही coil होगी, लेकिन उसके अंदर टू ट्वेंटी वोल्ट की coil थी। तो अब हमें क्या करना होगा, ये जो हमारी coil है इसको हमें रिप्लेस कर लेना होगा हमारे नए वाले Contactor में। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, ये जो हमारी पुरानी वाली कोर थी जो जो जल गया है हमारा Contactor नया वाला, तो इसकी कोर है वो भी हमें निकालनी होगी। तो जो हम अभी coil को रिप्लेस करेंगे तो सिर्फ coil को करेंगे, और जो हमारी ये कोर है इस कोर को जो हमारा जला हुआ है नया Contactor है यही कोर लगाएंगे हम, इसकी कोर को रिप्लेस नहीं करेंगे। क्योंकि अगर हम कोर को रिप्लेस करेंगे तो ये अगर हमारा जो Contactor है उसमें मिसमैच होगा जो कोर का, तो उसमें बहुत ही ज़्यादा साउंड होगा हमारे Contactor में। तो हमने जो कोर कोर थी वो वही रखी है और जो हमारा coil थी उसको हमने इसमें रिप्लेस कर लिया है। तो आपको ध्यान रखना है जिस प्रकार से आपने coil को निकाला है उसी प्रकार से आपको यहाँ पर सेट कर देनी है। और ये जो वायर है हमारे जो वायर हैं ए वन ए टू जो coil की हमारी दोनों सप्लाई है, तो उसको आपको इस प्रकार से निकाल लेना होगा और ये जो Contactor है इसको आपको इस प्रकार से सेट कर लेना होगा। और उसके बाद आपको ये कवर है उसके ऊपर लगा लेना होगा, फिक्स कर लेना होगा। और फिक्स करने के बाद आप इसको सीधा रखेंगे और उसके बाद जो दो स्क्रू लगे हुए थे उसमें वो लगाने होंगे। तो पहले आपको Contactor को चेक कर लेना है कि वो सही से वर्क कर रहा है या नहीं। तो इस प्रकार से आपको ये दोनों स्क्रू को भी टाइट कर देना होगा Contactor को चेक करके। तो फिर हम दोनों स्क्रू लगाने के बाद फिर जो हमारा कनेक्शन है इसके दोबारा इस कनेक्शन को करेंगे और फिर चेक करेंगे मोटर को चला के कि मोटर चालू हो रही है या नहीं हो रही है। तो देखिए दोस्तों, ये मिस्टेक बहुत ही छोटी मिस्टेक थी जो आपको हमेशा याद रखनी चाहिए। इससे बहुत ही बड़ा नुकसान होने से भी बचा है हमारा, इससे और ज़्यादा भी नुकसान हो सकता था। तो आपको इस प्रकार की कभी मिस्टेक नहीं करनी है। तो यही वीडियो हम आपको इसीलिए बताने वाले हैं कि अगर आपको ये पता रहेगा कि आपको क्या-क्या उसमें चेक करना है coil को देखते समय या जो हमारा Contactor है उसको रिप्लेस करते समय, तो सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना होगा और उसके बाद ही आपको यहाँ पर काम करना होगा। तो ये हमसे मिस्टेक हुई है तो वो हम आपको बताने वाले हैं कि आपको इस प्रकार की मिस्टेक कभी नहीं करनी है। तो इसके बाद अब आपको जो भी कनेक्शन है उसको भी बिल्कुल प्रॉपर करना है। जिस वायर को आपने जहाँ से निकाला था या ड्राइंग होगी उसमें भी आप देख सकते हैं कौन सा वायर कहाँ पर कनेक्ट हो रहा है। अगर आपने कंट्रोलिंग के जो वायर हैं उसमें कोई मिस्टेक की तो ये Contactor या तो पूरी तरह से जल जाएगा, ख़राब हो जाएगा, या फिर ये स्टार्ट ही नहीं होगा अगर आपकी जो कंट्रोलिंग वायर है उसमें कोई मिस्टेक हो गई। और अगर आपकी पावर में भी मिस्टेक हुई है, कोई वायर शॉर्ट सर्किट हो गया है, तब भी ये Contactor है वो पूरी तरह से जल सकता है। तो आपको इन चीज़ों का भी ध्यान रखना है, जो कि हमने पिछले वीडियो में बताया था कि किस प्रकार से आपको कौन सा वायर कहाँ पर कनेक्ट करना है। तो या तो आप ड्राइंग में देख सकते हैं, या आप जब भी Contactor को खोलें या निकालें तो उसमें जो वायर जिस जगह से निकाल रहे हैं उसको आप वहाँ पर मार्क कर सकते हैं। तो देखिए आपको ये जो कनेक्शन है, इसके कनेक्शन को भी फुली टाइट करना है, इसको लूज़ बिल्कुल नहीं रहने देना है, क्योंकि यहाँ पर जो हमारी मोटर थी वो बड़ी बड़ी मोटर लगी हुई है और यहाँ पर लोड भी करीब हमारा तीस एम्पियर से भी ज़्यादा रहता है। तो आपको हमेशा जो कनेक्टर हैं उनमें जो वायर कनेक्ट कर रहे हैं वो बिल्कुल टाइट होना चाहिए, बिल्कुल भी लूज़ नहीं रहे। अगर कोई भी वायर लूज़ रहेगा तब भी हमारा जो Contactor है, स्टार्टर है, उसमें स्पार्क होगी और स्पार्क होने से ही हमारा Contactor भी जल सकता है। तो आपको याद रखना है, ये जो टाइट प्रॉपर करना है, ये भी मिस्टेक नहीं कर सकते हैं आप इलेक्ट्रिकल के किसी भी कनेक्टर में, किसी भी कनेक्शन में आपको बिल्कुल मिस्टेक नहीं करनी है। तो हमने देखिए Contactor को चेंज कर दिया है और इसको सही कर, कवर को बंद कर दिया है। और कवर को बंद करने के बाद हमने जो हमारा मेन स्विच था उसको भी ऑन कर दिया है। और अब हम स्टार्टर को चेक करेंगे कि हमारा स्टार्टर है वो वर्क कर रहा है कि नहीं। तो स्टार्ट करते समय आपको ध्यान रखना है कि आप जो स्टार्टर है उससे थोड़े दूर रहें, फेस बिल्कुल सामने ना रखें। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा स्टार्टर है वो रन हो गया है और ये जो हमारी मोटर है वो चालू हो गई है। तो इस प्रकार से ये अब हमारा वर्क करेगा। अब इसमें हमारी कोई मिस्टेक नहीं आएगी, क्योंकि अब हमने ये जो coil थी वो 440 वोल्ट की डाल दी है। तो दोस्तों आपको इस प्रकार की मिस्टेक कभी नहीं करनी है, जब भी आप काम करें तो याद रखें।